Hi guys and कैसे हो आप सब लोग। और गाइज आज है हमारा Sunday Q&A and guys आज के जो संडे Q&A होने वाला है बहुत ज़्यादा मज़ेदार एंड गाइज इंटरेस्टिंग होने वाला है। सो गाइज बिना कोई देरी इस वीडियो को शुरू करते हैं। शुरू करने से पहले अगर आप सब लोग हमारे चैनल के ऊपर नए हो तो गाइज मेरा नाम है सूरज एंड उसी के साथ अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया, मेक श्योर चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। एंड गाइज आपने और मैंने मिलकर 15K subscribers के गोल को कंप्लीट करें एंड उसी के साथ बेल की नोटिफिकेशन दबाइए जरूर ताकि आपको हमारी हर लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले मिलता रहे। सो गाइज बिना कोई देरी let's get video. So guys आज के Q&A का सबसे पहला क्वेश्चन पूछा है हिमाद्री दास ने। इनका क्वेश्चन ये है कि hey I watch all of your Sunday Q&A, my question is what will be the price of iPhone 13 mini in Big Billion Day Sale 2022 and will it be discontinued after BBD sale और can I get that after BBD sale at a lower price. So Himadri भाई सबसे पहले अगर बात करें iPhone 13 mini की बिग बिलियन डे प्राइसिंग की, सो गाइस iPhone 13 mini हमें जो है अराउंड 40,000 बीस का जो है देखने को मिलेगा बिग बिलियन डे सेल के दौरान। एंड वही हम बात करें डिसकंटिन्यू की, सो गाइस बहुत ज्यादा हाई चांसेस है कि इस साल एप्पल जो iPhone 13 mini को जो है डिसकंटिन्यू कर दे, क्योंकि जैसे कि आप लोगों को पता है कि मिनी आईफोन जो एप्पल वालों के इतने ज्यादा सक्सेसफुल नहीं है एंड काफी ज्यादा हाई चांसेस है कि एप्पल जो है इस साल जो है iPhone 13 mini को जो है डिसकंटिन्यू कर दे। एंड उसी के साथ अगर बात करें कि डिसकंटिन्यू होने के बाद जो हमें iPhone 13 mini काफी अच्छी प्राइसिंग के अंदर देखने को मिलेगा आफ्टर BBD sale, तो ऐसा नहीं होगा, बिग बिलियन डे सेल के अंदर जो हमें सबसे ज्यादा बढ़िया जो है प्राइसिंग देखने को मिलेगी। सो अगर आप जो है बेस्ट प्राइस के अंदर iPhone 13 mini को परचेज करना चाहते हैं then आप जो है बिग बिलियन डे सेल के अंदर परचेज कर लीजिए, क्योंकि उस वक्त पे जो आपको बहुत अच्छी प्राइसिंग के अंदर जो iPhone 13 mini देखने को मिलेगा। सो गाइस नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा अमेजिंग शॉर्ट ने, इनका क्वेश्चन ये है कि iPhone SE 2022 big billion day price and उसी के साथ इनका एक और क्वेश्चन है iPhone SE 2022 price in big billion day sale. So सबसे पहले मैं आपको बताता हूँ iPhone SE 2022 की pricing. So guys iPhone SE 2022 जो है हमें अराउंड 27 to 28,000 की प्राइसिंग के अंदर जो है देखने को मिल सकता है। एंड वही अगर बात करें iPhone SE 2020 की प्राइसिंग की, सो ये फोन जो है हमें अराउंड जो है 18 to 19,000 बीस का जो है देखने को मिल सकता है बिग बिलियन डे सेल के अंदर। गाइस नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा है मानिश ने, इनका क्वेश्चन है कि hi bro my question is big billion day sale और amazon sale में Apple accessories like AirPods, charger, cases etcetera की प्राइसिंग अप्रॉक्सीमेटली कितने तक की मिलेगी, डिटेल शेयर करना इस टॉपिक पे, it will be helpful for many of us. So Manish भाई हमें जो है flipkart एंड amazon की सेल के दौरान जो है एप्पल की एसेसरीज के ऊपर जो है फॉर श्योर जो है ऑफर देखने को मिलेंगे एंड काफी अच्छे ऑफर जो हमें देखने को मिलेंगे during big billion day sale and उसी के साथ amazon की ग्रेट इंडियन फेस्टिवल सेल के दौरान। सो लास्ट ईयर भी जो हमें एसेसरीज के ऊपर जो है काफी अच्छे ऑफर देखने को मिले थे एंड इस साल भी जो हमें काफी अच्छे जो ऑफर देखने को मिलेंगे। अगर हम बात करें एयरपॉड्स की प्राइसिंग की, सो गाइस एयरपॉड्स 2 जो है पिछले साल हमें जो अराउंड 8,000 बीस के देखने को मिले थे, इस साल भी जो हमें अराउंड 8,000 की प्राइसिंग पे जो देखने को मिल सकते हैं। एयरपॉड्स प्रो जो हमें समवेयर अराउंड 17,000 बीस के देखने को मिले थे, इस साल भी हमें जो अराउंड 17,000 बीस के जो देखने को मिल सकते हैं। एंड एयरपॉड्स 3 जो हमें ये समवेयर अराउंड जो 14,000 to 15,000 बीस के जो है देखने को मिल सकते हैं। वही अगर बात करें चार्जर के ऊपर जो हमें ज्यादा कोई बड़ा डिस्काउंट नहीं देखने को मिलेगा, बट फॉर श्योर जो है हमें चार्जर के ऊपर भी कुछ ऑफर्स देखने को मिलेंगे। एंड उसी के साथ हम बात करें केसेस की, तो केसेस के ऊपर भी जो हमें काफी अच्छे जो है पिछले साल ऑफर देखने को मिले थे। एप्पल के ऑफिशियल केसेस के ऊपर जो हमें काफी बड़ी ऑफर देखने को मिला था।
क्योंकि एप्पल के जो 5-5 हज़ार वाले केसेस थे वो हमें जो सेल के दौरान अराउंड 1500 रुपीज़ के जो देखने को मिल रहे थे। तो इस साल भी जो हमें एक्सेसरीज के ऊपर भी जो है काफी अच्छे ऑफर देखने को मिलेंगे ड्यूरिंग की फ्लिपकार्ट की big billion day sale and उसी के साथ amazon की ग्रेट इंडिया फेस्टिवल सेल के दौरान। तो आप लोगों को जो है एप्पल के आईफोन्स के साथ साथ एप्पल की एसेसरीज के ऊपर भी जो है काफी अच्छे जो ऑफर्स देखने को मिलेंगे। तो गाइस नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा दिनेश ने, इनका क्वेश्चन है कि Vivo X80 Pro versus iPhone 13 Pro Max कौन सा लेना चाहिए and best camera phone Vivo X80 Pro या iPhone 13 Pro Max है। सो मैं आपको सजेस्ट करता हूँ कि अगर आप जो है कैमरे के लिए लेना चाहते हैं then मैं आपको सजेस्ट करता हूँ कि आप जो iPhone 13 Pro Max को परचेज कर लीजिए, क्योंकि iPhone 13 Pro Max का जो कैमरा है वो हमें बहुत ज़्यादा जो है बढ़िया देखने को मिलता है। अब बात ये आती है कि हमें Vivo X80 Pro को परचेज करना चाहिए या फिर iPhone 13 Pro Max को परचेज करना चाहिए। ये टोटली आपकी जो है बजट के ऊपर भी डिपेंड करता है कि आपका जो है बजट कितना ज़्यादा है। अगर आपका कोई बजट का इशू नहीं है then आप जो iPhone 13 Pro Max को जो है परचेज कर लीजिए एंड अगर आपका बजट इशू है then आप जो है Vivo X80 Pro को जो है परचेज कर सकते हैं। बट अगर आप जो है कैमरा के लिए लेना चाहते हैं then मैं आपको सजेस्ट करता हूँ कि आप जो iPhone 13 Pro Max को परचेज कर लीजिए, क्योंकि उसका कैमरा बहुत ज्यादा जबरदस्त है। सो गाइस नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा SMK ने, इनका क्वेश्चन है कि भाई एप्पल वॉच में GPS cellular में और GPS plus cellular में क्या डिफरेंस है। सो SMK भाई GPS and cellular वाले में डिफरेंस ये होता है कि जैसे कि अगर आपका आईफोन आपके पास नहीं है then आप जो है कॉल नहीं कर सकते। एंड अगर हम बात करें GPS plus cellular वाले की, तो आपके पास अगर आपका आईफोन भी नहीं है then आप जो है बिना आईफोन के भी जो है अपने कॉल या फिर आप जो है किसी को भी मैसेज भेज सकते हैं अपनी सिर्फ एप्पल वॉच से। सो आपको जो आईफोन की जरूरत नहीं पड़ेगी अगर आपके पास सेलुलर वाली वॉच है। एंड अगर आपके पास सेलुलर वाली वॉच नहीं है then आपको जो आईफोन की जरूरत पड़ेगी। ये को जो है हमें डिफरेंस देखने को मिल जाता है GPS plus cellular वाली एप्पल वॉच के अंदर। सो गाइस नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा डिप फीलिंग ने, इनका क्वेश्चन ये है कि iPhone 13 256 GB price drop कब मिलेगा और iPhone 12 या iPhone 13 256 GB में कौन सा लेना चाहिए। सो डिप फीलिंग भाई हमें जो है iPhone 13 256 GB के ऊपर जो है प्राइस ड्रॉप जो है जून के अंदर देखने को मिलेगा, क्योंकि जैसे कि आप लोगों को पता है कि amazon की prime day sale and Flipkart के ऊपर जो हमें सेल देखने को मिलेगी जून एंड में, तो उस वक्त पे ये जो फोन हमें अराउंड जो है 75,000 रुपीज का जो देखने को मिल सकता है iPhone 13 256 GB variant. वहीं अगर हम बात करें कि iPhone 12 को परचेज किया जाए या फिर iPhone 13 256 GB variant को परचेज किया जाए, सो डिब्बा ये आपके ऊपर जो है टोटली डिपेंड करता है। सो अगर आपका बजट ज़्यादा है तो आप जो iPhone 13 256 GB variant को परचेज कर लीजिए एंड अगर आपका बजट कम है then आप जो iPhone 12 को परचेज कर लीजिए। ये टोटली आपके बजट के ऊपर जो डिपेंड करता है। अगर आपका बजट ज़्यादा है then आप जो iPhone 13 को परचेज कर सकते हैं एंड अगर आपका बजट कम है then आप जो iPhone 12 को परचेज कर सकते हो। सो गाइस नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा टोनी मैक्स वाइट ने, इनका क्वेश्चन ये है कि BBD sale date और उसी के साथ iPhone 14 की लॉन्च डेट कब है। सो BBD sale की जो डेट है ये हमें जो अराउंड स्टार्टिंग ऑफ अक्टूबर के अंदर जो है देखने को मिल सकती है। एंड वहीं हम बात करें iPhone 14 की लॉन्च डेट की, तो iPhone 14 जो है हमें देखने को मिल सकता है सितंबर 13 को, क्योंकि काफी सारी जो है रिपोर्ट्स निकल के आ रही है कि iPhone 14 की लॉन्च डेट जो है ये हमें सितंबर 13 को जो है देखने को मिल सकती है। गाइस नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा कनक ने, इनका क्वेश्चन है कि please choose my question, iPhone 12 mini 128 GB variant क्या डिसकंटिन्यू हो गया है?
iPhone 12 mini big billion day price. So iPhone 12 mini जो है अभी 128 GB variant जो है ये अभी डिसकंटिन्यू नहीं हुआ, बट हमें जो इस साल जो है ये फोन डिसकंटिन्यू देखने को मिल सकता है। एंड वही अगर हम बात करें iPhone 12 mini की जो हमें क्या कुछ प्राइसिंग देखने को मिल सकती है बिग बिलियन डे सेल के अंदर, तो ये फोन की प्राइसिंग जो है हमें अंडर 35,000 रुपीज़ की जो है देखने को मिल सकती है बिग बिलियन डे सेल के दौरान। सो अगर आप जो iPhone 12 mini को परचेज करना चाहते हैं then आपको जो है ये फोन अंडर जो है 35,000 रुपीज़ का जो देखने को मिल सकता है बिग बिलियन डे सेल के अंदर। सो गाइस नेक्स्ट क्वेश्चन पूछे इमरान खान ने, इनका क्वेश्चन है कि iPhone 14 सीरीज लॉन्च होने के बाद iPhone 13 Pro Max, iPhone 14 Pro Max दोनों का प्राइस डिफरेंस क्या होगा और iPhone 13 Pro Max कुछ इशू तो नहीं आएगा? मैंने सुना है कि जो पिछले साल के प्रो मॉडल्स होते हैं डिसकंटिन्यू होने के बाद उनके अंदर जो है हमें इश्यूज देखने को मिलते हैं। सो इमरान खान भाई, सबसे पहले अगर बात करें प्राइस डिफरेंस की तो iPhone 13 Pro and 13 Pro Max जो हमें डिसकंटिन्यू देखने को मिलेगी एप्पल की तरफ से, क्योंकि नई सीरीज जो हमें देखने को मिलेगी एप्पल की तरफ से इस साल। एंड वही अगर बात करें इशू की तो ये लोगों ने ना रूमर्स बनाया कि पिछले साल का जैसे प्रो मॉडल उसके अंदर हमें इशूज देखने को मिलते हैं, ऐसा कुछ नहीं होता, ये लोगों के बनाए हुए रूमर्स होते हैं। ऐसा नहीं होता कि जैसे कि एप्पल ने डिसकंटिन्यू कर दिया फोन तो उसके अंदर जो है हमें इश्यूज देखने को मिल जाएंगे, ऐसा नहीं होने वाला। सिर्फ एप्पल ने जो उस फोन की जो है प्रोडक्शन स्टॉप कर दिया, इसका मतलब ये होता है बाकी जो एप्पल का सपोर्ट वो हमें मिलता रहेगा। सो इशू के बारे में यह लोगों ने रूमर्स बनाया, कुछ भी हमें जो है प्रॉब्लम नहीं देखने को मिलेगी लास्ट ईयर के प्रो मॉडल्स के अंदर। सो गाइस नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा अमरदीप ने, इनका क्वेश्चन है कि इंडियन मैन्युफैक्चर्ड iPhone 13 जुलाई में 60,000 तक का मिल जाएगा क्या? सो अमरदीप भाई, हमें जो है iPhone 13 जो है जुलाई या फिर जून एंड के अंदर जो है अराउंड देखने को मिल सकता है 65,000 रुपीज की प्राइसिंग के ऊपर। सो कुछ इतनी प्राइसिंग के ऊपर जो हमें iPhone 13 जो है देखने को मिलेगा। वही अगर बात करें 60,000 रुपीज की प्राइसिंग की तो इतनी कुछ प्राइसिंग पे हमें नहीं मिलेगा, बट 65,000 रुपीज की प्राइसिंग के अंदर जो हमें जून एंड जुलाई के अंदर जो है iPhone 13 की प्राइसिंग जो है देखने को मिल सकती है। सो गाइस नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा राधे ने, इनका क्वेश्चन है कि हे सर, मैं एक मोबाइल परचेज करना चाहता हूं, मुझे iPhone 13 परचेज करना चाहिए या फिर ग्लोबल वेरिएंट iPhone 13 को परचेज करना चाहिए, and my budget is 70,000। So Radhe भाई, मैं आपको सजेस्ट ये करता हूँ कि आप जो है ग्लोबल वेरिएंट iPhone 13 Pro को जो है परचेज कर लीजिए, क्योंकि वो जो है आपके लिए एक ज्यादा बेटर वैल्यू फॉर मनी जो है डील रहने वाली है। सो आपको जो iPhone 13 जो है ये आपको देखने को मिल जाता है अराउंड 65 to 75,000 rupees की प्राइसिंग के बीच में इंडिया के अंदर। एंड वही अगर बात करें ग्लोबल वेरिएंट iPhone 13 Pro की तो ये फोन जो आप लोगों को अराउंड जो है 70 to 75,000 rupees की प्राइसिंग के अंदर बड़े आराम से देखने को मिलता है। तो राधे भाई, मैं आपको सजेस्ट ये करता हूँ कि आप जो है ग्लोबल वेरिएंट iPhone 13 Pro को परचेज कर लीजिए, क्योंकि वो जो है आपके लिए ज़्यादा बेटर रहने वाला है, क्योंकि आपको जो है सेम प्राइसिंग के अंदर जितने में आपको iPhone 13 मिल रहा है उतनी प्राइसिंग के अंदर जो है आपको जो है iPhone 13 Pro मिल रहा है। सो मेरा तो सजेशन ये है कि आप जो है 13 Pro को जो है परचेज कर लीजिए ग्लोबल वेरिएंट को। तो गाइस आज के क्वेश्चन का लास्ट क्वेश्चन पूछा है अंकित ने, इनका क्वेश्चन है कि हेलो भैया, जुलाई में प्राइम डे सेल आने वाली है, तो क्या आप बता सकते हैं कि कब तक और उस सेल में iPhone 13 का प्राइस हो सकता है? तो उस सेल के दौरान जो हमें iPhone 13 की प्राइसिंग जो है अराउंड 65,000 रुपीज़ की जो देखने को मिल सकती है। एंड ये जो सेल है हमें जुलाई के एंड के अंदर जो है देखने को मिल सकती है। सो इतनी कुछ प्राइसिंग के अंदर जो हमें iPhone 13 जो है 128 GB variant जो है प्राइम डे सेल के अंदर जो है देखने को मिल सकता है। सो गाइस ये थी हमारी आज की Sunday Q&A video. I hope दोस्तों वीडियो आपको हेल्पफुल लगी हो। हेल्पफुल लगी तो क्या करना है, इस वीडियो के नीचे लाइक करना है एंड उसी के साथ अगर आप लोग हमारे चैनल को नए हो so guys make sure channel को सब्सक्राइब कीजिए एंड उसी के साथ बेल के नोटिफिकेशन दबाइए जरूर, ताकि आपको हमारी हर लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले मिलता रहे। सो गाइस मिलता हूँ मैं आप सब लोग से एक और इंटरेस्टिंग वीडियो के अंदर। सो गाइस तब तक के लिए जय हिंद।